नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jpnadda ने अपनी टीम में कुछ नए चेहरे शामिल किए हैं। जो नए नेता उनकी टीम में शामिल हुए हैं, उनका नाम सुनेंगे तो आपको हैरानी होगी। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे कैप्टन अमरिंदर सिंह, पंजाब में प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रहे सुनील जाखड़, कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार में मंत्री रहे राणा गुरमीत सिंह सोढ़ी। ये तीन नाम हैं, तीन बड़े चेहरे पंजाब कांग्रेस के, और इन तीनों नेताओं को भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अपनी कार्य समिति का सदस्य बनाया है। इनको कांग्रेस छोड़े हुए ज्यादा समय नहीं हुआ है। पिछले ही साल कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस छोड़ी थी जब उनको मुख्यमंत्री पद से हटाया गया था और चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री बने थे। उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपनी पार्टी बनाई और पार्टी बना करके इस साल फरवरी मार्च में जो विधानसभा के चुनाव हुए थे उसमें उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से तालमेल किया और अभी पिछले दिनों उन्होंने अपनी पार्टी का मर्जर किया है भारतीय जनता पार्टी में और अब उनको राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य बनाया गया है। सुनील जाखड़ और राणा गुरमीत सिंह सोढ़ी भी उनके साथी थे और उन, उनसे थोड़े ही दिन पहले सुनील जाखड़ BJP में शामिल हुए थे। तो ये तीनों नेता अभी हाल के समय तक कांग्रेस पार्टी में थे और इनको BJP में शामिल कराया गया है। अब ये तीनों BJP की राष्ट्रीय कार्य समिति के सदस्य या विशेष आमंत्रित सदस्य बनाए गए। इनके अलावा जो सबसे चौंकाने वाला नाम आज जगत प्रकाश नड्डा की टीम में शामिल हुआ है वो है जयवीर शेरगिल का। ये जयवीर शेरगिल थोड़े समय पहले तक कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता होते थे। रणदीप सुरजेवाला जब कांग्रेस के मीडिया विभाग के प्रभारी थे, संचार विभाग के प्रभारी थे, तो उनके साथ जयवीर शेरगिल कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता थे और कुछ डिफरेंसेज उनके कांग्रेस पार्टी से हुए, जिसके बाद उन्होंने पार्टी छोड़ी और पार्टी के तीनों, पार्टी के परिवार के, मतलब नेहरू गांधी परिवार के तीनों सदस्यों को लेकर के उन्होंने सार्वजनिक रूप से टिप्पणी की। उसके बाद उनको पार्टी से हटा दिया गया था और वो BJP में शामिल हो गए थे। उनको भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया गया है। अब सोचिए क्या विडंबना है। थोड़े दिन पहले तक ये स्थिति थी कि भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से दीक्षित होना जरूरी होता था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से दीक्षित व्यक्ति ही भारतीय जनता पार्टी में किसी पद पर जाता था और जहां तक उच्च पद हासिल हासिल करने की बात है तो उसके लिए तो ये जरूरी होता था कि वह व्यक्ति आरएसएस में दीक्षित ही नहीं हो, उसने जो आरएसएस का ऑफिसर ट्रेनिंग कैंप लगता है, ओटीसी जिसको बोलते हैं, उसमें उसने ट्रेनिंग की हुई हो, फर्स्ट ईयर की, सेकेंड ईयर की, थर्ड ईयर की उसने ट्रेनिंग की हुई हो, उसने ओटीसी किया हुआ हो।
जिन लोगों ने ओटीसी किया होता था उनको ही ये माना जाता था कि भारतीय जनता पार्टी में, संगठन में या सरकार में उच्च पद मिलेगा। इसी तरह से जो जिन लोगों की, जिन लोगों का राजनीतिक जीवन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के छात्र संगठन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से शुरू हुआ होता था, उनके बारे में माना जाता था कि वो भारतीय जनता पार्टी में उच्च पद पर जाएंगे, संगठन में उनको बड़ा पद मिलेगा या सरकार में उनको बड़ा पद मिलेगा। लेकिन अब ये स्थिति पूरी तरह से बदल गई है। आज उसी का एक, एक नया मुकाम था जब अभी इसी साल या इस साल 2022 में ही या के शुरू में या 2021 के अंत में जयवीर शेरगिल ने Congress छोड़ी है और एक साल के अंदर उनको भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता नियुक्त कर दिया गया है। अब प्रवक्ताओं की बात करें, जो प्रवक्ता का पद भारतीय जनता पार्टी में हमेशा बहुत महत्वपूर्ण माना जाता था, अभी भी माना जाता है, लेकिन एक समय था जब भारतीय जनता पार्टी के जो सबसे बड़े नेता होते थे, जिन जो सबसे इन्फ्लुएंशियल लीडर होते थे, जिनकी अखिल भारतीय पहचान होती थी, जिनकी संघ की ट्रेनिंग होती थी, जिनको, जिनका पूरा जीवन संघ और BJP की विचारधारा के प्रति समर्पित होता था, उन लोगों को राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया जाता था। अरुण जेटली राष्ट्रीय प्रवक्ता होते थे, सुषमा स्वराज राष्ट्रीय प्रवक्ता होती थी, रविशंकर प्रसाद राष्ट्रीय प्रवक्ता होते थे, मुख्तार अब्बास नकवी राष्ट्रीय प्रवक्ता होते थे। तो ये तमाम बड़े नेता जो जिनको जो पढ़े लिखे भी थे या जिनका एक्सपोजर था या जिनके संघ की ट्रेनिंग थी या BJP से पुराना जुड़ाव था, विचारधारा के प्रति लगाव था, वो लोग राष्ट्रीय प्रवक्ता होते थे। और अब अगर राष्ट्रीय प्रवक्ताओं की सूची देखेंगे जिसमें सबसे नया नाम जयवीर शेरगिल का जुड़ा है, तो उसमें कम से कम दो नाम और ऐसे हैं जिनका भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से या पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। आरएसएस तो छोड़ दीजिए, आरएसएस तो बहुत दूर की बात है, आरएसएस की तो उन्होंने कभी शाखा नहीं देखी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से भी जिनका कोई लेना देना नहीं रहा है, जिनका भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से कोई लेना देना नहीं रहा है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण नाम है गौरव भाटिया का। गौरव भाटिया पांच साल पहले तक 2017 तक समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता थे। समाजवादी पार्टी की जब सरकार थी 2012 से 2017 तक और अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के, तो गौरव भाटिया को उन्होंने राज्य का एडिशनल एडवोकेट जनरल बनाया था और उसके बाद वो, वो पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता भी बने। पार्टी के जो का जो समाजवादी पार्टी का लीगल सेल था उसके अध्यक्ष भी बने। 2017 तक वो सक्रिय राजनीति, सक्रिय रूप से समाजवादी पार्टी की राजनीति करते रहे, BJP को अटैक करते रहे, BJP की विचारधारा को अटैक करते रहे और 17 में वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं और उसके थोड़े ही दिन बाद उनको राष्ट्रीय प्रवक्ता बना दिया जाता है। आज की तारीख में टेलीविजन चैनलों पर होने वाली बहस में भारतीय जनता पार्टी का जो सबसे मुखर चेहरा है या जो सबसे प्रमुख चेहरा है वो गौरव भाटिया का है। इसी तरह से एक दूसरा नाम जो भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ताओं की लिस्ट में जो दूसरा नाम है वो शहजाद पूनावाला का है। शहजाद पूनावाला या शहजाद जय हिंद।
वो भी कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे और अभी थोड़े दिन पहले तक वो कांग्रेस पार्टी के लिए ही सार्वजनिक रूप से कांग्रेस पार्टी के लिए ही अपनी बात रखते थे और BJP के विरोध में बयान देते थे। आज वो भी एक प्रमुख चेहरा है और भारतीय जनता पार्टी की ओर से दिल्ली में जैसे आम आदमी पार्टी के खिलाफ जो खुलासे हो रहे हैं वो करने में वो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं और टेलीविजन के चैनलों में BJP का एक महत्वपूर्ण चेहरा है। अब इस कड़ी में जयवीर शेरगिल का नाम शामिल हो गया है। वो अभी एक साल से भी कम समय हुआ जब वो BJP में शामिल हुए थे और उनको राष्ट्रीय प्रवक्ता बना दिया गया है। राष्ट्रीय प्रवक्ता का पद जो है, जो BJP के, के जो की विचारधारा से जुड़े लोग हैं उनसे ज़्यादा तरजीह इन तमाम लोगों को मिल रही है जो दूसरी पार्टियों से आए हुए हैं और BJP के प्रवक्ता बने। अभी तीन नाम तो अभी बताए मैंने कि जिन लोगों को भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य बनाया गया है। कार्य समिति में 200 से ज़्यादा लोग होते हैं, करीब 300 के करीब लोग होते हैं। उसमें और भी काफ़ी सारे लोग हैं, सबका नाम खोजने और बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इससे अंदाज़ा लगता है जिस तरह से अभी कुछ दिन पहले ही कांग्रेस छोड़ करके BJP में आए लोगों को राष्ट्रीय कार्य समिति में शामिल किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के, के संगठन में जो अध्यक्ष के बाद सबसे महत्वपूर्ण पद होता है वो महासचिव का होता है और उपाध्यक्ष का होता है। गिनती के महासचिव होते हैं, उनमें एक महासचिव डी पुरंदेश्वरी भी हैं। ये तमिल, ये आंध्र प्रदेश की नेता हैं और इनका पूरा जीवन भाजपा विरोध की राजनीति में गुजरा है, कांग्रेस पार्टी और टीडीपी के साथ गुजरा है। इन, ये, ये भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव हैं। बैजयंत जय पांडा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। ये अभी थोड़े दिन पहले तक बीजू जनता दल से जुड़े हुए थे, बीजू जनता दल से ही सांसद होते थे और वो भारतीय जनता पार्टी में आए, उसको भारतीय जनता पार्टी ने उनको अपना राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना रखा है और वो दिल्ली के प्रभारी हैं। दिल्ली में इस समय जो एमसीडी के चुनाव हो रहे हैं, दिल्ली नगर निगम के, वो चुनाव बैजयंत जय पांडा लड़वा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के बारे में मैंने जैसा पहले कहा कि ये पहली शर्त होती थी आरएसएस से दीक्षित होने की, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के साथ अपना जीवन शुरू किया होने की या विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल से जुड़े होने की, ऐसे लोग उच्च पदों पर पहुंचते थे। मुख्यमंत्री का पद तो एक तरह से ऐसा सैक्रोसेंट था, ऐसा होली पोस्ट था कि उस पद पर सिर्फ, सिर्फ जो एकदम प्रतिबद्ध विचारधारा वाले लोग होते थे उनको बिठाया जाता था। लेकिन अब वहां भी ये परंपरा टूट गई है। अभी इस समय भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्रियों में कम से कम तीन मुख्यमंत्री हैं जो 10 साल के भीतर, 10-12 साल के अंदर दूसरी पार्टियों से BJP में आए हैं और उनको मुख्यमंत्री बनाया गया है। असम के मुख्यमंत्री हैं हिमंता बिस्वा शर्मा। आज के तारीख में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सबसे आक्रामक चेहरा वो है। वो योगी आदित्यनाथ को भी मात देने में लगे हैं अपने बयानों से।
वो इस तरह से हिंदुत्व की बात अपनी सामने रखते हैं। वो 2014 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। 2014 की जुलाई तक वो असम में थे, असम के असम में के मुख्यमंत्री तरुण गोगोई की सरकार में मंत्री थे। लगातार तरुण गोगोई की तीनों सरकारों में हिमंता बिस्वा शर्मा मंत्री बने थे। और उन्होंने जुलाई 2014 में Congress छोड़ी, जब मई में केंद्र में BJP की सरकार आ गई, Narendra Modi प्रधानमंत्री बन गए, उसके बाद उन्होंने Congress छोड़ी। 2016 के चुनाव में जब BJP जीती असम में, तो सर्बानंद सोनोवाल के मंत्रिमंडल में उनको मंत्री बनाया गया था और उसके पांच साल बाद 2021 में हेमंता बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री बन गए। Congress में शामिल होने के सात साल के भीतर वो एक बड़े राज्य के मुख्यमंत्री, माफ करिएगा, BJP में शामिल होने के सात साल के भीतर वो एक बड़े राज्य के मुख्यमंत्री बन गए। उससे भी दिलचस्प किस्सा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री मानिक साहा का है। मानिक साहा 2016 में Congress पार्टी में शामिल हुए और 2016 में Congress पार्टी में शामिल हुए और 2022 में त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बन गए। त्रिपुरा में पहली बार जब Congress, माफ करिएगा, BJP की सरकार बनी थी 2018 में, तो बिप्लब देव मुख्यमंत्री हुए थे। युवा चेहरा थे, BJP के उभरते हुए नेता थे, वो मुख्यमंत्री बने थे। उनको हटाकर मानिक साहा को मुख्यमंत्री बनाया गया है, जो 2016 में Congress छोड़ करके आए हैं। कर्नाटक जैसे बड़े राज्य में, दक्षिण का एकमात्र राज्य जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उस राज्य में बासवराज बोम्मई को मुख्यमंत्री बनाया गया है, जो 2008 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे। वो जनता दल की राजनीति करते, समाजवादी पार्टी की राजनीति करते थे और उनके पिता भी समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए थे। एस आर बोम्मई के सुपुत्र हैं वो, और 2008 में वो, वो Congress माफ करिएगा, 2008 में वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए जनता दल यू छोड़ करके, और उनको 2021 में मुख्यमंत्री बना दिया गया कर्नाटक जैसे बड़े राज्य का, और पार्टी अब उनके मुख्यमंत्री रहते चुनाव लड़ने जा रही है कर्नाटक में। असम में जिन सर्बानंद सोनोवाल को हटा करके हिमंता बिस्वा शर्मा को मुख्यमंत्री बनाया गया है, वो सर्बानंद सर्बानंद सोनोवाल भी ऑल असम स्टूडेंट यूनियन से जुड़े हुए थे और बाद में असम गण परिषद के साथ जुड़े और असम गण परिषद से वो एमपी भी रहे। 2011 में वो BJP में शामिल हुए थे। वो 2011 में BJP में शामिल हुए थे और पांच साल के बाद 2016 में वो मंत्री, मुख्यमंत्री बन गए थे असम के। तो ये ये इस तरह मुख्यमंत्री हो के मंत्रियों की और केंद्र सरकार के मंत्रियों की या राज्यों के मंत्रियों की या मुख्यमंत्रियों की बात करें तो वो एक लंबी सूची बन जाएगी जो दूसरी पार्टियों से आए हैं और BJP ने उनको बड़ा पद देकर के ऑबलाइज किया है। लेकिन ये मुख्यमंत्री, कम से कम तीन मुख्यमंत्री, एक राष्ट्रीय महासचिव, एक राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, तीन राष्ट्रीय प्रवक्ता, ये सब दूसरी पार्टियों से आए हुए हैं और BJP ने इनको अहम पद दिया हुआ है। और आज तीन लोगों को, दो लोगों को राष्ट्रीय कार्य समिति में शामिल किया गया, एक व्यक्ति को राष्ट्रीय कार्य समिति का विशेष आमंत्रित सदस्य बनाया गया और एक व्यक्ति को राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया गया। और ये सब एक साल के अंदर दूसरी पार्टी छोड़ करके, Congress छोड़ करके BJP में आए थे। धन्यवाद।
कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।